हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर रश्मि आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Diabetes, मधुमेह या शुगर हमें क्यों होती है, इसके क्या-क्या कॉजेज हैं, ये कितने टाइप्स के होते हैं और इसके क्या साइन एंड symptoms हैं या इसके ऐसे कौन से लक्षण होते हैं जिसे देखकर हम पहचान सके कि हमें Diabetes है। साथ में हम देखेंगे कि वो कौन सी होमियोपैथिक मेडिसिन है जिसे लेकर हम इस Diabetes से काफ़ी हद तक निजात पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल होने वाला है। अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं और मेरे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे कि ये Diabetes Mellitus क्या होता है। Diabetes Mellitus या शुगर या मधुमेह एक तरीके का एंडोक्राइनल डिसऑर्डर है या एक हार्मोनल डिसऑर्डर है। इंसुलिन हमारी बॉडी में पाए जाने वाला एक हार्मोन है जो पैंक्रियास से सिक्रीट होता है। किसी कारण से इस इंसुलिन का सिक्रीशन अगर हमारी बॉडी में कम हो जाए या इंसुलिन को रिसीव करने वाला जो रिसेप्टर है उसका फंक्शन अगर प्रॉपर ना हो तो हमारी बॉडी में शुगर लेवल बढ़ने लगता है। इस सिचुएशन को हम Diabetes या शुगर कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Diabetes Mellitus mainly two types के होते हैं, type one and type two. Type one childrens में देखने को मिलते हैं, इसे हम इंसुलिन डिपेंडेंट Diabetes Mellitus भी कहते हैं। इसमें जो पैंक्रियास है वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाता, जिसके कारण अगर बॉडी में उनको पैंक्रियास रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो जाते हैं, जिसके कारण इंसुलिन का सिक्रेशन प्रॉपर नहीं हो पाता और ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है। सेकंड जो टाइप होता है इसे हम टाइप टू Diabetes Mellitus भी कहते हैं। ये एडल्टहुड में देखने को मिलता है। इसमें जो इंसुलिन है उसका सिक्रेशन तो प्रॉपर होता है, लेकिन इंसुलिन को जो रिसीव करता है, जो रिसेप्टर है, उसका फंक्शन प्रॉपर नहीं हो पाता, जिसके कारण बॉडी में ये सिग्नल नहीं जा पाता कि ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है या नहीं, और इंसुलिन, जिसके कारण इंसुलिन का भी सिक्रेशन प्रॉपर नहीं हो पाता। इसे non insulin dependent Diabetes Mellitus भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Diabetes के दो टाइप्स हो गए। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं Diabetes के कॉजेस की या कारण की। तो जो पहला कॉज है वो है जेनेटिक फैक्टर। अगर जेनेटिकली आपके, आपको फैमिली हिस्ट्री मिलती है, आपके पेरेंट को Diabetes है, तो आपको भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है Diabetes होने की। सेकंड जो कॉज है वो है लाइफस्टाइल डिसऑर्डर। अगर आप बहुत सेडेंट्री लाइफस्टाइल जीते हैं, आप बहुत देर से सोते हैं, देर से उठते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, कॉफ़ी या अल्कोहल का बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं, या आप ऑबिस हैं, बहुत स्ट्रेस लेते हैं, तो इन सब कंडीशन में आपको Diabetes होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है।
तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं Diabetes Mellitus के symptoms की। Diabetes Mellitus के symptoms में आपको थ्री पी, जिसे हम पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया कहते हैं, देखने को मिलेगा। आपको it means आपको बार बार भूख लगेगी, बार बार प्यास लगेगी और साथ में बार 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 आपको यूरिन जाना पड़ सकता है। इसके साथ ही बहुत ज़्यादा वीकनेस बॉडी में देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा कमजोरी आपको लगेगी, साथ में वेट लॉस देखने को मिलेगा। और मूड की बात करें तो बहुत ज़्यादा चेंजेबल मूड रहेगा, इरिटेबिलिटी देखने को मिलती है पेशेंट में, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन रहेगा, मूड स्विंग होगा। और जो बात करते हैं इन्फेक्शन की, तो बॉडी में बहुत ज़्यादा मतलब इन्फेक्शन होगा और जैसे कोई वुंड हो गया या कोई घाव हो गया तो उसे सूखने में टाइम लगेगा। अब बात करते हैं रेंज की, नॉर्मल रेंज क्या होता है ब्लड शुगर का। तो जो फास्टिंग में अगर आप अपना टेस्ट करवाते हैं तो ये अगर 70 टू 110 के बीच आता है तो ये एक नॉर्मल लेवल है। अगर पीपी या हम नाश्ते के एक से डेढ़ घंटे बाद अगर ब्लड शुगर लेवल टेस्ट कराते हैं तो आपका जो लेवल है वो 140 टू 160 है, तो ये नॉर्मल रेंज है। अगर इससे ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो आपको Diabetes है या आप डायबिटिक हैं। अब हम बात करते हैं आरबीएस की या रैंडम ब्लड शुगर लेवल की। तो ये अगर आपका 160 टू 180 के बीच है तो ये नॉर्मल है और अगर इससे बढ़ा हुआ है तो इसे हम डायबिटिक कंडीशन कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो Diabetes Mellitus है ये एक लाइफ थ्रेटनिंग डिसऑर्डर है। ये बहुत घातक हो सकता है अगर आपने इसे कंट्रोल नहीं किया। तो अगर आपका Diabetes या आपका जो शुगर लेवल है बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है या अनकंट्रोल्ड है तो आप किसी नियरेस्ट डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर करिए कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। अब बात करते हैं होमियोपैथिक मेडिसिन की। होमियोपैथिक मेडिसिन में सबसे पहली जो मेडिसिन है ये Reckeweg ब्रांड की R40 number, बहुत अच्छी मेडिसिन है ये शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए। आपको लेना कैसे है, 20 ड्रॉप्स आधे कप पानी में दिन में तीन बार। सेकेंड मेडिसिन है Syzygium Q, ये बहुत ही जानी मानी मेडिसिन है शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए। तो आपको इसे कैसे लेना है, ये भी मदर टिंचर फॉर्म में लेना है आपको, 20 ड्रॉप्स आधे कप पानी में दिन में तीन बार। थर्ड मेडिसिन है Cephlandra Indica, ये भी शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। इसे भी 20 ड्रॉप्स आधे कप पानी में दिन में तीन बार लेना होता है। आप चाहे तो Syzygium और Cephalandra, Cephlandra Indica इन दोनों को इक्वल प्रोपोर्शन में मिक्स करके भी आप ले सकते हैं, 20 ड्रॉप्स आधे कप पानी में दिन में तीन बार। तो जो फोर्थ मेडिसिन है ये है Insulinum 30 या 200। इसका जो डाइल्यूशन है, अगर आप इसे, आप इसे सील पैक ही लेके आइए मार्केट से, तो इसे लेना कैसे है, अगर आपको टाइप वन Diabetes है तो Insulinum 30 या 200 बहुत अच्छी मेडिसिन है इसे कंट्रोल करने के लिए। इसे सिर्फ मॉर्निंग में लेना है, directly two drops on tongue, two drops आपको टंग में ही लेने हैं डायरेक्टली, और कुछ समय तक आप इसको लेते रहिए, आपके शुगर लेवल में काफ़ी राहत मिलेगा।
तो फ्रेंड्स, ये रही होम्योपैथिक मेडिसिन। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.